कि इस देश में डेमोक्रेसी बचाने की जिनेदारी सिर्फ सेडूल कास्ट के लोगों ने उठा रखी है और उनका उन पर कितना बोश डाला जाएगा मुगलों के दरवार में कौन था दरवारी और कौन था राजा उसकी जाती पता किजिए अंग्रेजों के दरवार में कौन था दरवारी कौन अंग्रेजों को कह राता किम विदेश से आएं कौन किताब लिख राता उसका धर्म भी देखिए और जाती भी देखिए 1920 के आज पास इस देश में धार्मिक संपर्लाई करन का खेल सुरू हुआ है वो भी उन्ही लोगों ने खेल सुरू किया जो लोग जाती के नाम पर मजे मार रहे थे जो भी लोग हैं जो लोग पिछली बार भी जिनों ने इतनी मेहनत की संसाधन जुटाया और समाज के लिए उनकी जो तकलीफे हैं इस देश के लिए जो तकलीफे हैं इस देश को जो मजबूत देश बनाना चाहते हैं उसी करी में सब आयोजन हो रहा है और सबसे ज़्यादा शुक्रिया उन लोगों का जो उस तरब बैठे हैं उनके लिए इक बार ताली बजा दीजे मंच के लोग जो लोग कुर्शियों पर बैठे हैं मेरी गुजारी सहमंच पर बैठे हुए लोगों से कि उनके लिए जो दर्सक दिरगा में उनके लिए ताली बजा दीजे देखिए मैं मेरी उमर ज्यादा नहीं है मैं काम भी बहुत कम दिनों से कर रहा हूं लेकिन मैं एक खास बात कहना चाहता हूं आप लोगों से ये देश 2000 सालों से जातियों में बटा हुआ देश है कोई ऐसी कम्यूटी नहीं है जहां जाती नहीं है लेकिन उस कम्यूटी के जो जातिवादी लोग हैं वो इतने शातिर हैं इतने होश्यार हैं कि उन्होंने अपने ही समाज के लोगों को धर्म के आडंबर में घेर रखा ह और कोई ऐसा community नहीं है कोई ऐसा समाज नहीं है जिसका उपनी वाला तपका जो है वो नीचे वाले तपके का सोसन नहीं कर रहा है तो मुझे लगता है कि मैंने जो निचकर्स निकाला है कि इस दौर में 2000 सालों का भारत में जाती का इतिहास है और पिछले 120 सालों से धर्म के आधार पर दंगे चल रहे हैं अब आप लोगों को तै कर रहा है कि इस देश की जो सबसे बड़ी बिमारी है वो जातिवाद की बिमारी है या संपरदाइक्ता की बिमारी है आज के समय में दोनों बिमारी बहुत जरूरी है संपरदाइक्ता भी है और जातिवाद भी है अब सवाल है कि ये दूर कैसे होगा मेरा जो आकलन है मेरा जो अनुवान है मैं जो समझ पाया हूँ कि इस देश में हर आदमी अपनी जाती और अपने धर्म के हिसाब से जब सोच रहा है तो मैं इस देश के तमाम धर्म और जाती के लोगों से गुजारिस कर रहा हूँ कि आप कुछ मत कीजिए एक काम जरूर कीजिए अपने बच्चों को किसी भी कीमत पर पढ़ाईए अपने लिए संसाधन जुटाईए और जिस दिन आप पर लिख जाएंगे संसाधन जुटा लेंगे आपको जाती बाद और धार्मिक कटरता संपरदाय बाद ये दोनों समझ में आने लगेगा आज के समय में मुझे नहीं पता भारत में डेमोक्रेसी क्या होगी कल रहेगी नहीं रहेगी दुनिया के बहुत सारे देशे जहां डेमोक्रेसी नहीं है चीन में भी डेमोक्रेसी नहीं है उत्तर कोरिया में भी डेमोक्रेसी नहीं है भारत में जिस तरह की लोग अंदेशा जता रहे हैं लेकिन मैं ये बात जानता हूँ कि इस देश में डेमोक्रेसी बचाने की जिम्यदारी सिर्फ सिर्यूल काश्ट के लोगों ने उठा रखी है और उनका उन पर कितना बोश डाला जाएगा समाजिक वदलाव की जिम्यदारी डेमोक्रेसी बचाने की जिम्यदारी बाबा सहर ने सम्विधान दिया उनके बंसजों ने बड़ी लराई लरी है तथाकत बुध ने लराई लरी उसके बाद फूले पिरियार अमवेट का रहधास कवीर सहाब ने लराई लरी आजादी के बाद जग्यों बावु ने लराई लरी उन लोगों की पहचान कीजिए जो अपने जाती को लेकर बैठे हुए है और उससे भी ज़्यादा खतरनाख है जो अपने धर्म को लेकर बैठे हुए है आखिर बहुजन समाज अपना धर्म भी छोड़ चुका है अपनी जाती भी छोड़ चुका है और वो एक समाजी के जूरता की बात करता है और वो संविधान बेचाने की बात करता है उनकी भी पहचान कीजिए कौन लोग है जो धर्म के नाम पर गोलबंध है कौन लोग है जो धर्म के नाम पर आजिती करते हैं और उनकी भी पहचान कीजिए जो कौन लोग है जो इस देश में जातिबाद बनाय हूं है और जो जाती की मलाई खा रहे हैं और उस पर बात भी नहीं करते हैं आप लोग तै किजिए इस देश में सबसे बड़ी समस्या जातिबाद की समस्या है जो 2000 सालों से चली आ रही है 1920 के आज पास इस देश में धार्मिक संपलाई करन का खेल सुरू हुआ है वो भी उन्हीं लोग ने खेल सुरू किया जो लोग जाती के नाम पर मजे मार रहे थे मुगलों के दर्वार में कौन था दर्वारी और कौन था राजा उसकी जाती पता कीजिए अंग्रेजो के दर्वार में कौन था दर्वारी कौन अंग्रेजो को कह रहाता कि हम विदेश से आये हैं कौन किताब लिख रहाता उसका धर्म भी देखिए और जाती भी देखिए और इस देश का जो 97% चाहे वो किसी समाज का हो किसी धर्म का हो किसी जाती का हो वो सोसित है, फिरित है, बंचित है और उसमें उसके अपने ही समाज अपने ही जाती और अपने ही धर्म के लोग का हाथ है जो उसको समझने नहीं दे रहा है तो ये समझ में आएगा कैसे इसका एक ही रास्ता है फूले, पिरियार, अंबेटकर जग्देव परसाद मानवलकांसी राम सहाग यन तमाम महापुरुष जिनोंने उतनी ही किताबे लिखी जाय गुरु गोविन सिंह हो जिनोंने किताबे लिखी है जिनोंने इस देश में नो रेस, नो कास्ट उन लोग की पहचान कीजिए वो कोड़ लोग है जिनोंने जाती और धर्म के नाम पर राजनीती नहीं की है उन लोग को अपना आइकॉन मनाईए और जब आप इसके पहचान करेंगे तब आपको लगेगा कि इसकी पहचान बीना परहे लिखे नहीं होगा तो मैं आप सब लोगों से बुजारिस करता हूँ कि राजनीती बदले न बदले जाती धर्म की लगाई खत्म हो न हो पता नहीं लोग तंत्र रहेगा की नहीं रहेगा संबिधान बचेगा की नहीं बचेगा ये काम हम लोग कर सकते हैं इंडिविजूल अपने बच्चों को पढ़ाईए अपने बच्चों का पेट काटकर पढ़ाईए उनके भविस के लिए सोचिए संबभ हो तो दुनिया के किसी देश में भेजिए लेकिन उनको पढ़ाईए और किसी भाकावे में मत आईए न जाती के भाकावे में आईए न धर्म के भैकावे में आईए ये इतिहास गवा है कि जिन लोगोंने एजुकेशन ब्यापार का रास्ता अपनाया है वही जीवन में खुशहाल है और वही पुलिटिकल पार्टी में सफल हो रहे हैं वही धार्विक रूप से भी उनको सम्मान मिल रहा है तो एक लख्ष तै करें और खासकर बहुजन समाज के लोग ही गरीब हैं SCSTOBC के लोग गरीब हैं वो किसी भी कीमत पर अब एक बात दौर कर लिजिए इस देश में कोई भी कम्मुनिटी हो कोई भी धर्म हो SCSTOBC उसमें है क्रिस्चन में भी सिडूल ट्राइब हैं मुसल्मान में भी OBC है मुसल्मान मैं OBC कह रहा हूँ ध्यान से सुनिये जो सुनना चाहते है SCSTOBC कह रहा हूँ मैं चाहे वो सिख समाज हो वहाँ भी OBC है SC है मुसल्मान हो वहाँ भी OBC है और हिंदू हो वहाँ भी SCSTOBC है को पढ़ाईए और जब आप पढ़ाएंगे तो आपको पता चलेगा कि जो आपको धर्म की चासनी में डूब हो रहा है वही आपका सोसक तो नहीं है और इसको समझने के लिए आपको पढ़ना लिखना पढ़ेगा इसलिए संतगाटगे जोनों कहा है कि पेट काटकर कम खाकर किसी भी कीमत पर और कहीं मत पैसा दो अपने बच्चों को पढ़ाओ लिखाओ उसी में आपका मुक्ति का मार्व है शुक्रिया